गुड इवनिंग दोस्तों, welcome to Gaurav Kumar tondak YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल में। भाइयों, जैसे कि आप सामने देख रहे होंगे, ये हमारा वही खेत है जिसकी मैंने सबसे पहले गन्ने की बुआई करी थी और इसमें मैंने सूखे में गन्ने में बुआई करी थी, सूखे खेत में गन्ने की बुआई करी थी। और आपको सामने दिखाई भी दे रहा होगा, दो खूड़ बो के एक खूड़ हमने छोड़ दिया था, उसके बाद फिर दो की बुआई करी, फिर ये खूड़ छोड़ दिया। इस खूड़ में मैंने खाली नहीं छोड़ा, मैंने इसमें मक्का डाल दी ताकि चारे की मक्का हो जाएगी और इसका फ़र्क गन्ने पे नहीं डलेगा। दूसरा, चारे की मक्का डालने से क्या फ़ायदा है कि थोड़ा बहुत कीड़ा कनसवा जैसे लगता है खेत के अंदर, तो वो इसमें बाद में अटैक करता है। पहले जो नरम चारा है, जो नरम पौधे हैं जैसे ये मक्का के हैं, पहले इनमें करता है। तो इसका बचाव थोड़ा सा गन्ने का इस चीज़ से हो जाता है, मक्का डालने का थोड़ा ये फ़ायदा होता है। फिर दूसरा, जैसे मक्का गन्ने के खूड़ से बिल्कुल अलग है, तो उसका फ़ायदा ये है कि गन्ने के ब्यांत पे इसका कोई असर नहीं पड़ता, क्योंकि दो खूड़ बो के एक छोड़ा गया है तो ब्यांत का ख्याल जो है इसमें ज़्यादा रखना चाहिए, जिससे कि हमारे गन्ने की पैदावार पे कोई फ़र्क ना पड़े, मतलब पैदावार घटे ना। तो टिलरिंग पौधे गन्ने में होनी बहुत ज़रूरी है जब आप दूरी पे गन्ना लगाते हैं। दूरी पे गन्ना लगाने से गन्ने की फुलावट अच्छी होती है और गन्ना की ग्रोथ ज़्यादा बढ़िया होती है। और दूसरी बात, दो खूड़ बो के एक खूड़ छोड़ने का मकसद क्या था कि इससे गन्ने की जो बंधाई हो जाएगी वो इन दो खुड्डों की सही हो जाएगी। सिंगल लाइन जो बोलते हैं ट्रेंच, मतलब इसको तो पेड्रो मेथड बोलते हैं, पेड्रो विधि, जिसमें आप छप्पन इंच पे या अड़तालीस इंच पे या पाँच फीट पे साठ इंच पे गन्ना बोते हैं, चौवन इंच पे गन्ना बोते हैं, तो उसमें दिक्कत आती है मिट्टी चढ़ाने की, उसके लिए यंत्र चाहिए होते हैं, तो हमारे पास यंत्र तो है नहीं, तो हमने फिर दो खूड़ बो के एक खूड़ छोड़ दिया, जिससे ये जो दो खूड़ है इन दोनों की बंधाई हो जाएगी और हमें किसी यंत्र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ा सा लेट बंधाई करवा देंगे भाई, मिट्टी चढ़वा देंगे, जो सादा हल होता है मिट्टी चढ़ाने का पंखा जो अट्ठाईस इंच की बुआई में चलता है, उसी से एक बार इधर चलवा देंगे इस वाले खूड़ में और एक बार इधर चलवा देंगे, तो मिट्टी जो है हल्की हल्की लग जाएगी और फिर इसकी बंधाई थोड़ी सी लेट करा देंगे, जिससे कि इसमें जो है जो इसके पौधे हैं गन्ने के छोटे बड़े, उन पर प्रभाव कुछ ना पड़े। जब गन्ना पूरा हो जाएगा उसके बाद इसमें बंधाई करवा देंगे, जल्दी बंधाई नहीं करवाएंगे। देखिए ट्रंच या दूरी पर गन्ना बोने का फ़ायदा तभी है जब आप गन्ने में मिट्टी चढ़ा दें और उसकी बंधाई या तो ना हो हो तो फिर थोड़ी लेट हो, जिससे कि जो छोटे गन्ने हैं वो भी ऊपर निकल जाएं और गन्ने का जो है ऊपर से अगोला ना बंधे, जो उसकी पोरी पड़ चुकी होती है, जो मोटी डंडी उसकी हो जाती है वही बंधे। अगर ऐसा होता है तो उससे आपके गन्ने की बढ़वार में कोई दिक्कत नहीं आती। अगर हम छोटे बड़े गन्ने बांध देते हैं, जो बड़ा गन्ना है वो तो ऊपर निकल जाता है, लेकिन जो छोटा गन्ना है वो जो है नीचे रह जाता है, जिससे उसका वो जो ख़राब गन्ने जिसको मूणे बोलते हैं वो बन जाते हैं, जिससे हमारा ब्यांत जो है उससे प्रभावित होता है। सॉरी, ब्यांत कह रहा हूँ, पैदावार प्रभावित होती है। आप ये एक चीज़ और चीज़ दिखा दूँ मैं आपको, ये देखो ये गन्ना है और इसमें जो है थोड़ा सा कीड़े का असर आ गया। हालांकि इसमें दवाई वगैरह सारी चीज़ डाल ली थी, लेकिन क्या करें, अब मौसम चल रहा कीड़े का, इस बार थोड़ा ज़्यादा है तो थोड़ा बहुत तो आएगा ही। अब इसको क्या है, मैं इसकी एक जुताई, मैं इसकी दो जुताई कर चुका हूँ, इसकी मैंने वीडियो नहीं बना पाया, मैं मैं दो जुताई कर चुका हूँ, इसकी मैं एक जुताई और करूँगा। इसको मैंने कोर दे दी थी, इसकी मैं दो जुताई कर चुका हूँ और इसकी मैं एक जुताई और करूँगा, उसके बाद इसको पानी दूंगा, क्योंकि अभी कोई भी लेबर नहीं मिल रही, सब कोई गेहूं काटने में, कोई गन्ना बोने में, कोई ईख छोलने में लग रहा, तो खुदाई के लिए कोई लेबर नहीं मिली। लेकिन अभी क्या है कि मैंने जैसे इसकी जुताई कर दी, जो थोड़ा बहुत घास है वो दब गया, एक बार और कर दूंगा तो वो थोड़ा और दब जाएगा, तो एक पानी और दे दूंगा, उसके बाद देखेंगे इसमें फावड़े एक एक बार लग जाएंगे, फिर ये फिट हो जाएगा खेत। तो वो पानी मैं जुताई करने के बाद जब इसको पानी दूंगा तो इसमें कोराजन की ड्रेंचिंग करूंगा या फर्टेरा डाल लूँगा। वैसे सोच तो रहा हूँ कि कोराजन की ड्रेंचिंग कर दें, क्योंकि ज़्यादा खुद देखो तीन बीघे खेत है, तीन बीघे खेत में हमने दो बोई एक छोड़ा, तो लगभग लगभग दो बीघे खेत में कच्ची डली है, दो बीघे की है कि उसमें कच्ची नहीं डली, तो दो बीघे की दवा लगेगी। अच्छा जी, तो दो बीघे में कोई ज़्यादा ऐसी बड़ी बात नहीं, एक बीघे में चार टंकी तो आठ या दस टंकी इस खेत में लग जाएंगी, ग्यारह लग जाएंगी, हम कर देंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं। बीच में फिर मक्का है, मक्के की फसल भी हो जाएगी। बाकी जी गाय बिजार बछड़ों से बचा के रखना यो भी एक चैलेंज है, तो पर क्या करें जी, जब है तो है, इनको झेलना तो पड़ेगा। तो आपके सामने है गन्ने का खेत और इसकी पूरी प्रक्रिया आपको समय समय पर दिखाते रहेंगे, अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बताते रहेंगे।
तो बस वीडियो बनाने का और दिखाने का इस खेत को मकसद यही है कि मान लिया आपके पास ट्रेंच के उपकरण नहीं है, आजकल जैसे ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंच ट्रेंच ट्रेंच, गड्ढा विधि और ये विधि और वो विधि, पाँच फीट पर लगाओ जी, छोटे ट्रैक्टर से जुताई करो जी, और ऐसा करो जी, वैसा करो जी। भाई साहब, मैं आपको बता दूँ, दस लाख रुपए लगेंगे यंत्र दोबारा बनाने में। छोटा ट्रैक्टर भी उसमें फोर बाई फोर चाहिएगा। फोर बाई फोर भी छोटा ट्रैक्टर भी पाँच लाख रुपए से कम नहीं आने का। चार, साढ़े चार, पाँच लाख का पड़ेगा आके। दूसरा, फिर उसके यंत्र बनाओ सारे, उसकी हैरो, सॉरी हैरो कह रहा हूँ, उसका रिजर रिजर तो चलो बड़े ट्रैक्टर पे बनेगा, वो भी बनेगा, वो रिजर बनेगा। फिर उसका टीलर बनाओ जी, इसकी जुताई भी होगी। फिर उसकी छोटी रोटरी भी बनाओ जी, वो भी जो है पैंसठ सत्तर हज़ार से कम की नहीं आती। फिर उसमें मिट्टी चढ़ाने का बनाओ जी। उसके बाद जब इसमें गन्ना कट जा, गन्ना कटने के बाद में फिर अब क्या करो जी, वो रेटून मैनेजर भी चाहिए जी, उसकी जुताई, रेटून की कटिंग करने के लिए उसकी मुड्ढों की जब गन्ना छिल जा तो वो भी चाहिए जी। फिर एक जब वो छोटा ट्रैक्टर बन जा, उनको भाई स्प्रे मशीन भी चाहिए छोटे वाली, जो खेत में लेके ऐसे घूम जाएगी, ऐसे कैसे स्प्रे करती रहेगी। या तो आदमी वाली लाओ जो ऊपर पकड़ के बैठे ट्रैक्टर पे ऊपर और वो करता रहे स्प्रे, या फिर ऑटोमेटिक वाली लाओ जो इसमें आदमी की ज़रूरत ही ना, ट्रैक्टर चलाते रहो अपने आप करती रहेगी। तो इन सारी चीज़ों में लगभग लगभग आठ नौ दस लाख रुपए जो है लग जा। तो और उसमें गन्ने की पैदावार, उसमें भी गन्ने की पैदावार यही हो। देखो जी, गड्ढा विधि हमने वो कह देखी नहीं, तो ना गड्ढा विधि का हमें पता, ना ही उस बारे में हम कह नहीं सकते। बाकी हमने छप्पन इंच पे गन्ना लगाया था, छप्पन इंच पे गन्ना और अट्ठाईस इंच पे गन्ना सेम हमारा गन्ना निकला, थोड़ा बहुत अंतर रहा, थोड़ा कम निकला, बस दो चार पाँच कुंटल। तो उसे मैं कम नहीं मानना, पूरा मानना, बराबर ही समझ रहा कि बराबर ही निकला। लेकिन उसमें सबसे बड़ी समस्या मिट्टी चढ़ाने की आई, जो हमने हाथों से मिट्टी चढ़ाई, तो उसमें हाथों से मिट्टी चढ़ानी पड़ेगी अगर आपके पास यंत्र नहीं है। अब भाई दो तीन बीघे खेत तो कवर हो जाएगा, सारे खेत कोई कैसे करेगा। तो उसमें जी बात बस फ़र्क इतना ही है, ज़्यादा अंतर नहीं आने का। हाँ, पेड्डी की जो बात है, देखो पेड्डी में पैदावार बढ़ेगी उसमें, क्योंकि उसमें पोगे बहुत ज़्यादा फूट रहे और बहुत बढ़िया कल्ले उसमें निकल के चल रही। तो अगर हम जो है ये डबल लाइन वाला जो है इसको लगा लें तो इसमें ज़्यादा सुविधा है। बाकी आप एक काम और कर सकें, मैं सोच रहा हूँ अपना एक खेत ऐसा बोने का कि आप बयालीस इंच पे, चालीस पे या अड़तालीस पे, चवालीस पे ऐसा बोले, सिंगल खूड़ बोले, उसकी दूरी बयालीस, चालीस, चवालीस, छियालीस ऐसी कर लें। बयालीस इंच पर कर लें तो ज़्यादा बढ़िया है। उसमें एक तो गन्ने को बंधाई में थोड़ा सा गन्ना बंधने में आ जाएगा। देखो जी, गन्ने की बंधाई होनी ज़रूरी है, गन्ना बनता ज़रूर है। छप्पन इंच पे बोले या पाँच साठ इंच पे बोले, जब गन्ना लंबा हो जाएगा तो बंधेगा, किसी भी सूरत में रुकेगा नहीं। या तो उस पर मिट्टी इतनी चढ़े उसमें कम से कम एक एक डेढ़ डेढ़ फुट वो गन्ना दबे। तो जी बात यह है कि लमसम जो है अब आना वही है बीच में, पर हाँ ट्रेंच या गन्ने में दूरी का सिद्धांत काम करता है। उसमें गन्ने की जो क्वालिटी बनती है ना, वो बेस्ट बनती है। वो गन्ने की जो क्वालिटी बनती है उसके अंदर, वो बेस्ट क्वालिटी बनती है जी। वो गन्ना जो बनता है अच्छी क्वालिटी का उसमें गन्ना बनता है, ये तो सच्चाई है। उसको छोलने में भी आराम होता है, उसका बीज भी अच्छे से हो जाता है और उसमें वज़न भी निकलता है। देख गन्ने में गन्ना देखने में सुंदर भी लगता है। तो ये चीज़ ज़रूर है, गन्ने में दूरी का सिद्धांत काम तो करता है, पर यही है कि या तो आप उसमें इतने सक्षम हो कि आप सारी अंतर बना लें, या फिर उसे ऐसी तरकीब से कर लें कि आपको खर्चा भी ना करना पड़े और आपका काम भी जो है, जो आप करना चाह रहे हो वो हो जाए। तो मैं भी देखूँगा एक खेत शायद बयालीस इंच पर लगा लूँ, क्योंकि उसके लिए रेजर में थोड़ा सा मुझे बदलाव बदलाव करना पड़ेगा, बीच वाला थोड़ा खोलना पड़ेगा, दोनों साइड वाले अंदर अंदर करने पड़ेंगे थोड़े से। तो ये चीज़ थोड़ी सी करनी पड़ेगी, देखेंगे अगर मौका लगा तो कर लेंगे, नहीं तो जी मुझे बाक, बाकी देखो मैंने आठ बीघे खेत ऐसे बोया, बाकी मैंने सारा सादा ही बोया। तो लेकिन एक खेत जो मैं बीज के लिए बोऊंगा ज़रूर, चौड़ी चौड़ा उसको बोऊंगा, या तो दो बो के एक छोड़ दूँगा उसमें भी, या फिर उसको बयालीस इंच पर बोने की कोशिश करूँगा पूरी से पूरी। तो साहब बात ये है कि गन्ना कैसे भी लगा लो, थोड़ा सा बदलाव कर लें तो अच्छी बात है। चौड़ाई पे गन्ना लगा लेते हैं तो हमारी ज़मीन को भी थोड़ी सी उसमें ताकत मिलती है, क्योंकि जो ज़मीन जैसे खाली पड़ी है या इसको थोड़ा हवा पानी मिलेगी सही, तो इसका थोड़ा सी उर्वर क्षमता बढ़ती है। तो भाई मैं वीडियो को यहीं विराम दे रहा। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। भाइयों देखो ये किस तरह से बिजार आ रहे दौड़ते हुए, इन्हें लेके चलेंगे अब हम दूर तक छोड़ के आएंगे।